हमारे सहयोगी सुशील ने anurag ठाकुर से खास बातचीत की, जो कि केंद्रीय मंत्री हैं। सुनिए।
छठवें चरण की शुरुआत हो रही है और ऐसे में तमाम सभी पार्टियों के दिग्गज अब पूर्वांचल और खासकर गोरखपुर और आसपास के जिलों में बैठकर ये अपने अपने तरीके से रणनीति तैयार करने लगे हैं। हमारे साथ केंद्रीय मंत्री anurag ठाकुर जी मौजूद हैं। चूंकि लगातार ये फर्स्ट फेज से लेकर के और पांच पांचवें फेज तक लगातार ये भ्रमण किए हैं, जनसभा की हैं, डोर टू डोर कैंपेनिंग की हैं। सर, किस तरह के हालात हैं अभी फर्स्ट फेज, सेकेंड और थर्ड फेज की अगर बात करें तो क्या
चार चरण पूरे हुए और चारों चरणों में भारतीय जनता पार्टी जनता के आशीर्वाद से शानदार प्रदर्शन कर रही है। और आज तो मैं गोरखपुर में हूँ। गोरखपुर में जहां पर पाँच साल पहले कुछ भी नहीं था, वहां पे एम्स भी बना दिया है, खाद का कारखाना भी शुरू कर दिया है, पूर्वांचल का एक्सप्रेस वे भी बना दिया है, सरयू सिंचाई योजना भी पूरी कर दी। और जहां पर गीता वाटिका में मैं खड़ा हूं, स्वर्गीय पोद्दार जी, उनकी भूमिका को याद करता हूं। सनातन संस्कृति पर जब भी हमले हुए, चाहे अंग्रेजों के समय हुए, मुगलों के समय हुए, सनातन धर्म पर, सनातन संस्कृति पर कभी भी प्रश्न चिन्ह खड़ा हुआ हो, उसको मिटाने का प्रयास किया हो, तब कोई ना कोई समाज में आगे आया। इस तरह से गीता प्रेस की भी एक बहुत बड़ी भूमिका रही, पोद्दार जी की, बिरला जी की, मदन मोहन मालवीय जी की, इन लोगों की बहुत बड़ी भूमिका रही संस्कृति को बचाने के, शिक्षा के विस्तार के लिए। और मैं कहना चाहता हूं, अंग्रेज और मुगल तो करते ही थे सनातन संस्कृति पर हमला, मंदिरों को तोड़ने का काम भी करते थे, लेकिन आज के लोकतंत्र में भी कुछ राजनीतिक दल ऐसे हैं जो राम भक्तों पर गोली भी चलाते हैं, बुद्ध का अपमान भी करते हैं, अयोध्या जाते हैं रामलला के दर्शन तब भी नहीं करते हैं, लेकिन बड़े-बड़े बयान देते हैं। ये अपने आप में दिखाता है कि ये लोग केवल तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता तुष्टिकरण की राजनीति नहीं चाहती। इन लोगों ने गरीब के नाम पे वोट तो लिया, बसपा सपा कांग्रेस ने, लेकिन केवल अपने ही परिवारों के पेट भरने का काम किया है। अब जनता इनसे जवाब मांगती है, इसलिए इनकी सफाई हो रही है। और जहां पर आज मैं गोरखपुर में हूं, गोरखपुर को तो दो जगह, पूर्वांचल को जाना जाता था या गैंग वॉर के लिए या जापानी बुखार के लिए। गैंग वॉर और जापानी बुखार दोनों से मुक्ति दिलाई है तो योगी आदित्यनाथ जी ने मच्छर भी और माफिया से दोनों से ही मुक्ति दिलाई है।
यानी चार फेजों में क्या लगता है जनता किसकी तरफ जा रही है?
जनता भाजपा की ओर जा रही है। जैसे हमने दंगई माफिया मुक्त उत्तर प्रदेश किया, वैसे ही उत्तर प्रदेश की जनता ने बसपा सपा कांग्रेस को साफ किया है।
यानी चौथे फेज में तो अब अखिलेश यादव को भी और नाम की याद आ गई, अगर जिधर पहुंच रहे हैं, जो है दर्शन कर रहे हैं, तमाम और पार्टियों के लोग भी दर्शन कर रहे हैं। अभी मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ वो भी आए थे गोरखनाथ मंदिर में, उन्होंने दर्शन किया, जिन्होंने बुलडोजर की बात की थी। चलो,
मैं प्रश्न चिन्ह यहाँ पे फिर वापस खड़ा करता हूँ और वापस आरोप लगाता हूँ कि अखिलेश यादव जी ने रामलला के दर्शन नहीं किए। कौन सी मजबूरी है जो उनके कदमों को रोकता है? कौन सी मजबूरी है जो उनको समाजवादियों, बिंदी, संधूर, टीका, चूड़ी, इन सबसे रोकता है। कारण क्या है? क्या वोट की राजनीति के लिए वो ऐसे हो जाएंगे? अरे ये तो वो हैं जिन्होंने राम भक्तों को भूना है। तो मैं जनता को कहता हूं, जिन्होंने राम भक्तों को भूना, कर दो उनका ईवीएम सूना।
अच्छा, अब चौथे फेज के बाद अब dimple yadav भी सामने आए, उन्होंने भगवा को लेकर के भी एक बयान दिया था, इसको लेकर के क्या लगता है जनता क्या सोच रही है?
मैं यही कहूंगा, स्नातक संस्कृति पर हमले करने वाले अंग्रेज और मुगल भी हुए और आज़ाद भारत में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो भगवे पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं, जो रामलला पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं, जो राम सेतु के होने पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं। और भगवा को जंग से सोचने वाले को खुद जंग लग चुका होगा तभी पांचवें चरण में नजर आए, पहले चार चरणों में कहीं दिखाई भी नहीं देते थे।
आतंकवाद को लेकर के और समाजवादी पार्टी को आप बार-बार जोड़ने की बात कह रहे हैं, कल भी आपने दिया कहा था कि उस दौरान कि अखिलेश यादव का और समाजवादी पार्टी का आतंकवाद से नाता है, क्या लग रहा है कि ये बयान कितना सही है, क्योंकि विपक्ष भी लगातार बीजेपी पे हमला बोल रहा है।
किस चीज़ का हमला बोल रहे हैं?
बीजेपी को कहता है कि ये जो है, अ, केवल धर्म को लेकर के और जाति को लेकर के राजनीति।
मैं तो सीधा कहता हूं, जाति धर्म से उठकर दिया सम्मान, सबसे पहले गरीब कल्याण, यही मोदी जी का मूल मंत्र है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। गरीब कल्याण के लिए किसी ने काम किया है तो मोदी जी और योगी जी ने किया है। 43 लाख गरीबों को पक्के मकान हमने 5 वर्षों में बनाए, 70 साल में नहीं बने थे, 5 सालों में बनाए। और अगले 5 सालों में अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग, घुमंतु और अन्य गरीब सबको बेघरों को घर बनाने का काम करेंगे। आवासीय पट्टे की भूमि भी, अ, पट्टे पर देंगे, आवासीय भूमि जो है वो भी पट्टे पर देंगे। इसके अलावा बिजली और पानी का मुफ्त में कनेक्शन देंगे। महीने में 2 बार मुफ्त में राशन देने का काम मोदी जी योगी जी की सरकार ने किया। वैक्सीन मुफ्त में लगाने का काम मोदी जी योगी जी ने किया। 5 लाख का इलाज मुफ्त में मोदी जी योगी जी ने दिया। यही नहीं, 15,000 रुपये कन्या सुमंगला योजना को 25,000 कर देंगे। मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना में बेटी को अब 1 लाख रुपए शगुन के रूप में देंगे। 60 साल से ज्यादा की महिलाओं को मुफ्त में बस सेवा देंगे और निराश्रित और विधवा महिलाओं को 1500 रुपये महीने की पेंशन देंगे। वृद्ध और दिव्यांग को भी 1500 रुपये महीने की पेंशन होगी। महिलाओं की भर्ती सरकारी नौकरियों में दुगनी कर देंगे और इसके साथ-साथ महिलाओं के लिए 1 लाख रुपए का क्रेडिट कार्ड भी हम लोग ही करके दे रहे हैं न्यूनतम ब्याज दर पर। अब बहनें कहीं भी जाके अपना खर्चा कर सकती हैं, उनको कोई चिंता की जरूरत नहीं होगी। वहीं युवाओं को 2 करोड़ स्मार्टफोन, टैबलेट्स देंगे। मेधावी छात्राओं को मुफ्त में स्कूटी देंगे। हर पंचायत में खेल मैदान और जिम बनाकर देंगे। और इसके साथ-साथ प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेने वाले युवाओं को मुफ्त में कोचिंग भी देंगे। माध्यमिक स्कूल जो है।